जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kalyani IAS academy में। मैं हूं आपके साथ हर्ष और आज हम देखने जा रहे हैं अपने मध्य प्रदेश की करंट अफेयर की सीरीज के चैप्टर सेवन के पार्ट टू को। दोस्तों, इसके पहले हमने चैप्टर सेवन का पार्ट वन कवर किया था, जिसमें हमने प्रमुख राजनीतिक घटनाक्रम, कैबिनेट निर्णय और समझौतों के बारे में देखा था। ये उसका पार्ट टू है और यदि अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे पार्ट वन को देखिए। इसके अलावा हम ये जो सीरीज लेकर आए हैं ये पूरी तरह बेस्ड है मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध करंट अफेयर की पुस्तक Exampedia के ऊपर, ठीक है। और इस Exampedia book को हम कवर कर रहे हैं चैप्टर वाइज एमसीक्यू फॉर्म में, जिसमें हम पूरी किताब को एमसीक्यू फॉर्म में कवर कर लें और साथ ही साथ उसके सारे ऑप्शंस के बारे में समझ लें। तो आइए बिना देर के शुरू करते हैं आज के अपने इस प्रश्न को। और आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो है, मध्य प्रदेश में सबसे कम उम्र की महिला सरपंच हैं रागिनी पटेल, लक्षिका डागर, कल्पना यादव या उपरोक्त सभी। इसका जो सही उत्तर है वो होगा उपरोक्त सभी, यानी रागिनी पटेल, लक्षिका डागर तथा कल्पना यादव मध्य प्रदेश में संपन्न त्रिस्तरीय चुनावों में चुनाव जीतकर सबसे कम उम्र की महिला सरपंच बनी है। और दोस्तों इत्तेफाक से इन तीनों की उम्र ही इक्कीस वर्ष है, ठीक है, इन तीनों की उम्र ही इक्कीस वर्ष है। आइए तीनों के बारे में समझते हैं। तो जो रागिनी पटेल जी हैं, रागिनी पटेल जी हैं, ये मैहर जिले की जो अमरपाटन तहसील है उसमें एक ग्राम है झिरिया ग्राम, झिरिया ग्राम, ठीक है, वहाँ की रागिनी पटेल जी हैं। दूसरा जो लक्षिका डागर जी हैं ये उज्जैन के चिंतामन जवासिया ग्राम पंचायत से, ठीक है। तो जो लक्षिका डागर हैं वो कहाँ से हैं? चिंतामन जवासिया, चिंतामन जवासिया ग्राम पंचायत से, और इनकी भी उम्र इक्कीस वर्ष है, ठीक है। और तीसरी जो कल्पना यादव हैं ये सागर जिले की डांड पंचायत से हैं, ठीक है, सागर के डांड पंचायत से, डांड पंचायत से। याद रहेगा दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप ये देख सकते हैं ये इनकी फ़ोटो है, है ना, कुछ ज़्यादा ही रंग दे बसंती हो गया इनके साथ, नाराज़ भी लग रही हैं, लगता है किसी ने ज़्यादा रंग लगा दिया है, पर कोई बात नहीं। आइए आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार के पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क में से एक मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? यानी टेक्सटाइल पार्क जो स्थापित किया जाएगा वो किस जिले में किया जाएगा? धार, डिंडोरी, पन्ना या सिवनी? इसका जो सही उत्तर है वो होगा धार। सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस को केंद्र सरकार ने सात राज्यों में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क को मंजूरी दे दी है, जिसमें से एक मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, तो सात राज्यों में खुल रहा है पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क और मध्य प्रदेश भी उन सात राज्यों में से एक है और मध्य प्रदेश के धार जिले का चयन इसमें किया गया है। ठीक है, और जो अन्य छह राज्य हैं वो ध्यान रखिएगा कौन सा है, तमिलनाडु है, सिक्किम है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, गुजरात है तथा उत्तर प्रदेश है। ठीक है, तो इन छह राज्यों को याद कैसे रखेंगे? इनमें से तीन तो ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश से सीमा बनाते हैं, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात और उत्तर प्रदेश, तो तीन तो यही हो गए। और तीन जो अन्य राज्य बचे वो कौन से हैं? सिक्किम, तमिलनाडु और कर्नाटक। क्लियर है दोस्तों? अब इस योजना से लाभ क्या होगा? तो युद्ध जो इससे लाभ होगा वो होगा उद्योगों की स्थापना होगी, उद्योगों की स्थापना होगी और निवेश को आकर्षण होगा। ठीक है, निवेश आकर्षित होंगे, ध्यान रहेगा। और इसमें विजन क्या है? इसमें विजन है फाइव एफ को बढ़ावा देना, फाइव एफ को बढ़ावा देना। फाइव एफ का पूरा नाम है farm, fibre, farm, fibre, factory, factory, fashion, fashion व फॉरेन, व फॉरेन। देखिए कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, ये लास्ट वाला फॉरेन ही है, फार्म, फाइबर, फैक्ट्री, फैशन व फॉरेन। क्लियर है दोस्तों? तो इससे क्या होगा? फॉरेन मतलब जब निवेश को बढ़ावा दिया जाएगा, निवेश को आकर्षित किया जाएगा। अब आइए धार के बारे में देखते हैं। तो जो धार जिला है जहाँ पे ये टेक्सटाइल पार्क स्थापित किया जाएगा उसके बारे में समझिएगा। इसका जो पुराना नाम है वो है धारा नगरी और इसकी स्थापना राजा भोज द्वारा की गई थी। ठीक है, राजा भोज द्वारा बसाया गया था। और पर्यटन केंद्र इसकी बात की जाए, यहाँ पे कौन कौन से पर्यटन केंद्र है, तो आनंद नगरी मांडू है, बाघ की गुफाएं हैं जो कि बागमती नदी के किनारे है, है ना, सर डेंजरफील्ड ने इसकी खोज की थी। बख्तावर सिंह स्मारक है, अंधा महल है, याद रखिएगा अंधा महल है, और धार का किला है, यह एमबीटी द्वारा 1345 में बनवाया गया था। क्लियर है दोस्तों? धार का किला है जो 1345 में मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा बनवाया गया था, ध्यान रहेगा। आइए आगे बढ़ते अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कृषि उत्कृष्टता केंद्रों को किस देश के सहयोग से बनाए जाने की योजना है? कृषि उत्कृष्टता केंद्र के बारे में पूछ रहा है, इजराइल, भूटान, जर्मनी या ब्राजील। तो इसका जो सही उत्तर है वो है इजराइल। मध्य प्रदेश में कृषि उत्कृष्टता केंद्रों को अब इजराइल के सहयोग से बनाया जाएगा। भारत इजराइल कृषि कृषि परियोजना के तहत प्रदेश में बागवानी के दो प्रोजेक्ट तैयार होंगे। ध्यान रखिएगा कितने प्रोजेक्ट तैयार किए जा रहे हैं इजराइल की सहायता से, दो प्रोजेक्ट तैयार किए जा रहे हैं। ठीक है, अब ये जो दो प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे कहाँ कहाँ लगाए जाएंगे, तो ये छिंदवाड़ा में लगाया जाएगा संतरा का, छिंदवाड़ा में लगाया जाएगा संतरा का, और मुरैना में लगाया जाएगा सब्जी का, मुरैना में लगाया जाएगा सब्जी का। ये दो प्रोजेक्ट याद रखिएगा, छिंदवाड़ा और मुरैना में स्थापित किए जाएंगे। और फिर जब अगला चरण आएगा इसका, तो फिर से दो जिलों का चयन किया जाएगा इजराइल के साथ, तो वो दो जिले कौन से होंगे? हरदा होगा और नीमच होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रयुक्त जो तकनीक है वो ध्यान रखिएगा, कम सिंचाई अधिक पैदावार, कम सिंचाई अधिक पैदावार। अब आइए इंडो इजराइल कृषि परियोजना को समझते हैं। तो इंडो इजराइल कृषि परियोजना का जो प्रारंभ है ये 2006 से हुआ, ठीक है। कब हुआ? 2006 को हुआ। और ये दो पक्षीय समझौता है जो जी टू जी पर आधारित है, ठीक है। जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट पर आधारित है। अब इजराइल के बारे में देखिए, इजराइल क्या है? इजराइल को आपको पता है, इजराइल जो देश है ये मध्य एशिया का एक देश है, मध्य एशिया का एक देश है, है ना। ये अभी चर्चा में क्यों रहा है? क्योंकि इजराइल के ऊपर एक आतंकवादी संगठन हमास ने आक्रमण कर दिया, ठीक है। हमास ने आक्रमण कर दिया, जिसके प्रत्युत्तर में इजराइल ने भी हमास के ऊपर आक्रमण कर दिया और युद्ध जैसी स्थिति का निर्माण हो गया था, इसलिए चर्चा में आ गया। अब इजराइल की जो राजधानी है, ध्यान रखिएगा, जो आर्थिक राजधानी है इजराइल की, आर्थिक राजधानी है तेल अबीब, तेल अबीब। और जो राजनीतिक राजधानी है वो है एरूसलेम, एरूसलेम, ठीक है। और इजराइल से हम लोगों ने जो प्रमुख सिंचाई तकनीक ली है वो है ड्रॉप सिंचाई, स्प्रिंकलर सिंचाई इत्यादि, ठीक है, ध्यान रहेगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। और आज का हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है मध्य प्रदेश नगर पालिका विधि संशोधन अध्यादेश 2022 को राज्यपाल की मंजूरी प्राप्त हुई। 26 जनवरी 2022, 26 मई 2022, 26 जुलाई 2022, 26 अक्टूबर 2022। तो इसका जो सही उत्तर है वो है 26 मई 2022 को। मध्य प्रदेश नगर पालिका विधि अध्यादेश 2022 26 मई 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने अपनी मंजूरी दे दी है। यानी जो नगर पालिका जो विधि संशोधन है, विधि है, इसमें कुछ संशोधन किया गया है, उन संशोधन को आप बिल्कुल अच्छे से समझ लीजिएगा और ध्यान रखिएगा, ठीक है। यह अध्यादेश क्या प्रावधान करता है कि नगर परिषदों, नगर परिषदों और नगर पंचायतों के अध्यक्ष और उपाध्यक्षों का जो चुनाव है वो अप्रत्यक्ष होगा, ठीक है। यानी नगर परिषदों और नगर पंचायतों के जो अध्यक्ष व उपाध्यक्ष हैं, अध्यक्ष व उपाध्यक्ष हैं, इनका जो चुनाव होगा, इनका जो चुनाव होगा वो अप्रत्यक्ष होगा। यानी नगर परिषद के पार्षद और नगर पंचायतों के पार्षद मिलकर चुनेंगे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को। ध्यान रहेगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ये अभी भी संशोधन हुआ है। इसके पहले क्या था कि डायरेक्ट चुने जाते थे, लेकिन अब कैसा होगा, अप्रत्यक्ष होगा। क्लियर है क्या? आगे दूसरी बात, एक और ध्यान रखिएगा कि नगर निगम का जो महापौर है, नगर निगम का जो महापौर है, ठीक है, इसका चुनाव प्रत्यक्ष होगा। तो नगर निगम में प्रत्यक्ष होगा, नगर परिषद और नगर पंचायत में अप्रत्यक्ष होगा। क्लियर है क्या? ध्यान रहेगा। आगे देखिएगा, आगे इसमें कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य है जो हम आगे एक क्वेश्चन पे कवर करने वाले हैं, ठीक है, सभी की उम्र के बारे में, ठीक है, सभी की उम्र के बारे में। आइए देखते हैं अगले प्रश्न को। मध्य प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 पारित करने वाला देश का कौ, कौन सा राज्य बना है? मध्य प्रदेश। पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? तो इसका जो सही उत्तर है वो है पहला। मध्य प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 पारित करने वाला प्रदेश का प्रदेश जो है देश का पहला राज्य बना है। क्लियर है क्या? लोक सेवा प्रबंधन विभाग को जो अवार्ड प्राप्त हुए हैं वो ध्यान रखिएगा। 2012 में यूएन अवार्ड प्राप्त हुआ है, 2013 में स्कॉच अवार्ड प्राप्त हुआ है, 2014 में state IT e governance award प्राप्त हुआ है और 2018 में जेम्स ऑफ डिजिटल अवार्ड प्राप्त हुआ है। तो ये लोक सेवा जो गारंटी अधिनियम है ना, ये लोगों को गारंटी देती है सेवा की, यानी आपके जो कार्य हैं उनको संपन्न कराया जाएगा, ऐसा राज्य सरकार गारंटी देती है। और ये इतना बेहतर तरीके से काम कर रही है कि ये लोक सेवा जो प्रबंधन विभाग है ना, उसे इतने सारे अवार्ड प्राप्त हो चुके हैं। UN award, Skoch award, IT governance award, Gems of digital award, इतने प्रकार के अवार्ड प्राप्त हो चुके हैं। समझ पा रहे हैं? अब आगे देखिएगा, आगे देखिएगा, इसके बारे में समझते हैं। इसका जो प्रारंभ है ना लोक सेवा गारंटी अधिनियम का, ये 2010 से हुआ, नाम से स्पष्ट है। इसमें प्रारंभ में नौ विभाग को शामिल किया गया था, नौ विभाग की 26 सेवाएं। जब ये शुरू किया गया था तो सिर्फ इसमें भारत सर, मध्य प्रदेश सरकार के नौ विभाग थे और 26 सेवाएं थीं, लेकिन वर्तमान में इसमें 45 विभाग हैं, 45 विभाग हैं और 448 सेवाएं हैं। क्लियर है दोस्तों? और इन 448 सेवाओं में से दो सौ तिरसठ ऑनलाइन है, दो सौ तिरसठ ऑनलाइन है। क्लियर है? अब एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी लोग अपना किसी कार्य के लिए लोक सेवा विभाग जाते हैं और अपने कार्य को कराने का आवेदन देते हैं और कार्य सेवक उन कार्यों को नहीं करते हैं, तो ध्यान रखिएगा उनके ऊपर दंड लगता है और वो दंड होता है दो सौ पचास रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक, पाँच हज़ार रुपये तक होता है। और जो राशि प्राप्त की जाती है उसे पीड़ित को दे दिया जाता है। ठीक है, अधिकारी के ऊपर जुर्माना लगेगा और वो राशि जो जुर्माने के रूप में मिलेगी उसे पीड़ित को दे दिया जाएगा। और इसीलिए एक बात ध्यान रखिएगा, ये लोक सेवा गारंटी अधिनियम पारित हुआ, इसी कारण 25 सितंबर को प्रतिवर्ष लोक सेवा दिवस मनाया जाता है, लोक सेवा दिवस मनाया जाता है। क्लियर दोस्तों? आइए आगे बढ़ते हैं। पेसा एक्ट लागू करने वाला मध्य प्रदेश देश का कौन से क्रम का राज्य बन गया है? तीसरा, पांचवा, सातवां या नौवां? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सातवां।
पेसा एक्ट लागू करने वाला मध्य प्रदेश देश का सातवां राज्य बन गया है। इस पेसा एक्ट का उद्देश्य क्या है? आदिवासी बहुल क्षेत्रों में स्वशासन को मजबूती देना। क्लियर है दोस्तों? आइए पेसा एक्ट के बारे में समझते हैं। तो पेसा एक्ट का जो पूरा नाम है वो है Panchayat extension in scheduled area. Panchayat extension in scheduled area इसका पूरा नाम है। पेसा एक्ट लाया कब गया था? तो उन्नीस सौ छियानबे में लाया गया था, जिसका उद्देश्य ये था कि जो आदिवासी बहुल क्षेत्र हैं वहाँ पे स्वशासन लाया जा सके, यानी उनको राजनीतिक अधिकारों से जोड़ा जा सके, अवगत कराया जा सके और उनको राजनीतिक रूप से सशक्त बनाया जा सके। ये पेसा एक्ट का उद्देश्य था। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है पेसा एक्ट लाया किस समिति के अनुशंसा में गया था? तो उन्नीस सौ पंचानवे में एक समिति बनी थी, भूरिया समिति, और भूरिया समिति के अनुशंसा पे पेसा एक्ट लाया गया था उन्नीस सौ छियानवे में। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है आपको बता चुके हैं। और इसके अलावा संविधान के भाग नौ में जो प्रावधान है, आपको पता है संविधान का जो भाग नौ है वो पंचायतों से संबंधित है। संबंध जो संविधान का भाग नौ है इसमें जो प्रावधान दिए गए हैं, इन प्रावधानों को अनुसूचित क्षेत्रों में लागू करवाना इसका उद्देश्य है। अनुसूचित क्षेत्रों में लागू करवाना इसका उद्देश्य है। अनुसूचित क्षेत्रों की बात की जाए तो इसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 244 कैपिटल, माफ करिएगा, इसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 244 एक में किया गया है। क्लियर है दोस्तों? पेसा एक्ट के बारे में एक बार ध्यान रखिएगा। इसको इसके विशिष्टता के लिए 2012 में यूएन अवार्ड दिया गया था। कौन सा अवार्ड दिया गया था? यूएन अवार्ड दिया गया था पेसा को, ध्यान रहेगा। आइए बढ़ते अपने अगले प्रश्न की तरफ। और आज का हमारा जो अगला प्रश्न है वो है मध्य प्रदेश अर्थव्यवस्था सुधार हेतु नॉलेज और लाइफ साइंस कॉरिडोर का हिस्सा नहीं है। Indore, उज्जैन, देवास या जबलपुर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है जबलपुर। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए सरकार द्वारा पांच शहरों में Indore, उज्जैन, देवास, भोपाल और ग्वालियर में नॉलेज और लाइफ साइंस कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। तो कितने शहरों में? पांच शहरों में किया जाएगा। ठीक है, आगे इसके बारे में बताएंगे। इसमें क्या होगा, प्रोफेसर और स्टूडेंट का जो इनोवेशन होगा, है ना, मान लीजिए प्रोफेसर और स्टूडेंट मिलकर कोई इनोवेशन किए, कोई नई खोज किए, कोई नई जानकारी जुटाए, उसको स्थानीय उद्योगों के माध्यम से वर्ल्ड मार्केट तक पहुंचाना। कितना बढ़िया कॉन्सेप्ट है ये कि कोई भी अगर नवाचार होता है तो उसको स्थानीय उद्योग के माध्यम से वर्ल्ड क्लास तक या वर्ल्ड लेवल तक पहुंचा देना इसका काम होगा। इसलिए इसे कहा गया है कौन सा, लाइफ साइंस कॉरिडोर। क्लियर है दोस्तों? अब देखिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं अपने अगले प्रश्न को। और आज का हमारा जो अगला प्रश्न है, प्रदेश मध्य प्रदेश मंत्रिपरिषद की बैठक में हरदा की जल संसाधन विभाग की सिंचाई परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। निम्न में से कौन सी परियोजना शामिल नहीं है?
मोरड बांध परियोजना, गंजाल बांध परियोजना, उद्वहन सिंचाई परियोजना या रामपुर मनासा उद्वहन परियोजना। तो इसका जो सही उत्तर है वह है रामपुर मनासा परियोजना, सिंचाई परियोजना। क्लियर दोस्तों? मध्य प्रदेश मंत्रिपरिषद की बैठक में जल संसाधन विभाग की निम्न सिंचाई परियोजनाओं को मंजूर किया गया है। मोरंड बांध परियोजना हरदा, गंजाल बांध परियोजना हरदा, शहीद इलाप सिंह सिंचाई परियोजना हरदा। स्टार मार्क करिए दोस्तों इसको, शहीद इलाप सिंह सिंचाई परियोजना हरदा, उद्वहन सिंचाई परियोजना हरदा। ठीक है, इसके अलावा जो ये परियोजनाएं हैं, जो रामपुर मनासा उद्वहन सिंचाई परियोजना, ये ध्यान रखिए हरदा की नहीं है बल्कि ये कहाँ की है, नीमच की है। और दूसरी बात, इसके अलावा वे अन्य परियोजनाओं को याद रखिएगा जिनको मंजूरी दी गई है, तो बाबा सिद्धनाथ परियोजना, ठीक है, बाबा सिद्धनाथ को ही हंडिया बैराज परियोजना भी कहा जाता है। बाबा सिद्धनाथ को हंडिया बैराज परियोजना भी कहा जाता है, ये देवास में है। ठीक है, बरखेड़ा परियोजना, बरखेड़ा ये धार में है। चेंटी खेड़ा परियोजना, चेंटी खेड़ा परियोजना ये श्योपुर में है। इसके अलावा दौरी सागर परियोजना, दौरी सागर परियोजना ये सतना में है। बहुती परियोजना ये भी सतना में है। क्लियर है दोस्तों? आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले प्रश्न को। और आज का हमारा जो अगला प्रश्न है वो है रानी अवंतीबाई कल्याण बोर्ड संबंधित है, लोधी समाज से, क्षत्रिय समाज से, जनजातियों से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है लोधी समाज से। लोधी समाज का स्वाधीनता आंदोलन और मध्य प्रदेश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा है, जिसके कारण रानी अवंतीबाई कल्याण बोर्ड स्थापित किया गया है। ध्यान रहेगा दोस्तों। और इसका जो गठन किया गया है वो किया गया है 27 अगस्त 2023 को। ठीक है, और इसको भोपाल के माता मंदिर अटल पथ के पास स्थापित किया गया है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। और आज का हमारा जो अगला प्रश्न है, दीनदयाल रसोई योजना के अंतर्गत एक थाली कितने रुपए की उपलब्ध कराई जाएगी? पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये या बीस रुपये? दोस्तों एक बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, एक बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये जो दीनदयाल रसोई योजना है ना, इसका जो मुख्यतः प्रारंभ हुआ था वो 2017 में हुआ था। और जब इसे 2017 में प्रारंभ हुआ था तो पेट भर खाना खिलाया जाता था और एक थाली दी जाती थी दस रुपये की। ठीक है, दस रुपये में पेट भर भोजन। लेकिन बाद में इसका अभी दूसरा चरण प्रारंभ हुआ है 26 फरवरी 2021 को, 26 फरवरी 2021 को, जिसमें दस रुपये की लागत को और कम कर दिया गया और इसे घटा के कर दिया है पाँच रुपये। ध्यान रहेगा, यानी दूसरे चरण में कितने रुपए हो गए हैं? पाँच रुपये हो गया है। तो दीनदयाल रसोई योजना के अंतर्गत अब दस रुपये के स्थान पर पाँच रुपये की थाली उपलब्ध कराई जाएगी। गरीब, प्रदेश के गरीब एवं जरूरतमंद व्यक्तियों को सस्ती दर पर पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से दीनदयाल अंत्योदय रसोई योजना के द्वितीय चरण की प्रारंभ की गई है।
दोस्तों ये समय लिखा है, है ना, यदि मेरी तरह कोई स्वाद पसंद व्यक्ति है तो ये 10 बजे से 3 बजे तक जा कर के इसे टेस्ट कर सकता है कि दीनदयाल रसोई योजना में किस प्रकार का भोजन करवाया जाता है। ठीक है दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले प्रश्न को। तो आज का हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रदेश की या मध्य प्रदेश की कायाकल्प योजना संबंधित है सड़क निर्माण, भवन निर्माण, गौशाला निर्माण या अनाथालय निर्माण। इसका जो सही उत्तर है वो है सड़क निर्माण। ठीक है, कायाकल्प योजना किससे संबंधित है? सड़क निर्माण। ठीक है, प्रदेश के नगरीय निकायों की सड़कों के उन्नयन और निर्माण के लिए 1200 करोड़ रुपए की कायाकल्प योजना को स्वीकृति प्रदान की गई है। क्वालिटी कंट्रोल के लिए संभाग स्तर पर मोबाइल टेस्टिंग लैब बनाई गई है और राज्य स्तरीय क्वालिटी मॉनिटर्स मनोनीत किए गए हैं। समझ पा रहे हैं? तो क्वालिटी कंट्रोल के लिए क्या किया गया है? संभाग स्तर पर मोबाइल टेस्टिंग लैब बनाई गई और राज्य स्तरीय क्या बनाई गई? क्वालिटी मॉनिटर्स मनोनीत किए गए। ठीक है, तो कायाकल्प योजना का संबंध सड़क निर्माण याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले प्रश्न को। मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना के अंतर्गत पिता या पालक की वार्षिक आय सीमा तय की गई है। 2 लाख रुपए से बढ़ाकर 4 लाख रुपए, 4 से 6 लाख रुपए, 6 से 8 लाख रुपए या 8 से 10 लाख रुपए। तो इसका जो सही उत्तर है वो है 6 से 8 लाख रुपए। ठीक है, अब मेधावी छात्र योजना जो 2023 है इसके बारे में देखिएगा। मेधावी छात्र छात्राओं को 1 लाख रुपए तक की सहायता देना। ठीक है, कितनी सहायता देना? 1 लाख रुपए तक की सहायता देना। उच्च शिक्षा के लिए सरकार द्वारा फीस दी जाएगी, यानी आप उच्च शिक्षा कोई भी ग्रहण करते हैं, इंजीनियरिंग, मेडिकल, है ना, या कोई भी अन्य जो उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं उसके लिए सरकार द्वारा फीस का निर्वहन किया जाएगा। और निजी महाविद्यालय के छात्रों को भी सहायता राशि प्रदान की जाएगी इस मेधावी छात्र योजना के तहत। क्लियर है दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। और आज का हमारा अगला प्रश्न है, आशा कार्यकर्ताओं की प्रोत्साहन राशि प्रति माह कितने रुपए करने का निर्णय लिया गया है? 2000, 3000, 5000 या 6000? इसका जो सही उत्तर है वो है 6000। मंत्रिपरिषद द्वारा आशा तथा उषा कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहन राशि प्रति माह 2000 से बढ़ाकर 6000 रुपये करने का निर्णय लिया गया है। आइए आशा और उषा से जुड़े अन्य प्रावधानों को देखते हैं। तो जब ये रिटायरमेंट होंगे आशा और उषा, तो इनको 1 लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। ठीक है, इसके अलावा 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा और सेवानिवृत्ति की आयु अब 60 वर्ष से बढ़ा करके 62 वर्ष कर दी गई है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब आशा के बारे में पहले समझ लीजिए, आशा होती कौन है? ये सामाजिक मान्यता प्राप्त स्वास्थ्य कार्यकर्ता होती हैं। ठीक है, आशा कौन होती हैं? जो सामाजिक मान्यता प्राप्त स्वास्थ्य कार्यकर्ता होती है और इसका पूरा नाम होता है accredited, accredited social health activist, social health activist.
आप में शायद ही कोई हो जो इनको ना जानता हो कि आशा कार्यकर्ता कौन होती है। आंगनवाड़ी केंद्र में जो सहायिका होती है उनको आशा कार्यकर्ता बोला जाता है, ठीक है। और ये जो है इसका जो प्रारंभ हुआ था ये हुआ था national rural health mission, national rural health mission 2005 से, ध्यान रहेगा। इसी प्रकार इसी के तर्ज पे 2013 से ऊषा कार्यकर्ताओं की भी नियुक्ति की जाने लगी शहरों में, अर्बन सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, ठीक है, 2013 से नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन के तहत। क्लियर है दोस्तों? आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले प्रश्न को। तो आज का हमारा जो अगला प्रश्न है वो है, मध्य प्रदेश नगर पालिका अध्यक्ष पद के लिए आयु सीमा में परिवर्तन किया गया है। कितना? 25 साल से बढ़ाया गया है, 25 से घटाकर 21 किया गया है, 21 से घटाया गया है, यहाँ पूरा लिख लीजिएगा, 21 से घटाकर 18 किया गया है, 18 किया गया है, या कोई परिवर्तन नहीं किया गया। इसका जो सही उत्तर है वो है 25 से घटाकर 21 वर्ष कर दिया गया है। तो नगर पालिका और नगर परिषद के अध्यक्ष पद के लिए आयु सीमा 25 से घटाकर 21 वर्ष किया गया है, ध्यान रहेगा। अब एक बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब नगर पालिका और नगर, नगर पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष होता था, अब ये प्र-, ये दे, अभी हमने आपको पहले बताया भी है कि संशोधन करके क्या कर दिया गया, चुनाव अप्रत्यक्ष कर दिया गया है नगर परिषद और नगर पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव, ठीक है, अप्रत्यक्ष कर दिया गया है, ठीक है। जब तक ये चुनाव प्रत्यक्ष होते थे तब तक उम्र थी 25 वर्ष, लेकिन अब ये चुनाव अप्रत्यक्ष होने लगे हैं तो ये उम्र घटा के कर दी गई है कितनी, 21 वर्ष, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब जो चुनाव होंगे वो अप्रत्यक्ष रीति द्वारा होगा और उम्र होगी 21 वर्ष। लेकिन, लेकिन बहुत ध्यान समझिएगा, महापौर के लिए अभी भी उम्र 25 वर्ष है, क्योंकि महापौर प्रत्यक्ष चुने जाते हैं, ठीक है। महापौर कैसे चुने जा रहे हैं? प्रत्यक्ष चुने जा रहे हैं। अब आइए हम आयु की बात कर लेते हैं। आयु को लेके अक्सर लोगों के बीच में कंफ्यूजन होता है, तो सबसे पहले बात करते हैं पंच, पंच और सरपंच की आयु। पंच और सरपंच की जो आयु है वो है 21 वर्ष। क्लियर है दोस्तों? इसके अलावा जो नगर, नगरीय क्षेत्र में जो पार्षद होते हैं उनकी भी आयु कितनी रखी गई है? 21 वर्ष रखी गई है, न्यूनतम आयु की बात करें, ठीक है। इसके अलावा आपका विधानसभा के जो सदस्य होते हैं या लोकसभा के सदस्य होते हैं, लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनको बनने के लिए जो न्यूनतम आयु चाहिए वो चाहिए 25 वर्ष। क्लियर है दोस्तों? नगर निगम का महापौर बनने के लिए आयु चाहिए कितनी? 25 वर्ष। विधान परिषद राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आयु चाहिए 30 वर्ष। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए 35 वर्ष। सीएम व पीएम बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए 25 वर्ष। ध्यान रहेगा दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। और आज का हमारा अगला प्रश्न है, सेतु बंधन योजना में मध्य प्रदेश के लिए चार महत्वपूर्ण विकास परियोजनाओं को मंजूरी दी है। इस परियोजना में शामिल जिला नहीं है? भोपाल, सिवनी, ग्वालियर और जबलपुर। इसका जो सही उत्तर है वो है जबलपुर। सत्रह जनवरी 2023 को सेतु बंधन योजना में मध्य प्रदेश के चार महत्वपूर्ण विकास परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। यह विकास परियोजनाएं भोपाल, सिवनी और ग्वालियर जिलों के लिए है। यानी तीन जिले हैं और तीन जिले के लिए कितनी परियोजनाएं हैं? चार विकास परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। इससे जिलों के विकास को और ज़्यादा गति मिलेगी और बढ़ती सड़क अधोसंरचना से मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था में भरपूर योगदान देने में सक्षम बनेगा। यानी जो मध्य प्रदेश है वो देश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान दे सकेगा। दोस्तों, किसी भी देश की सड़क ना, किसी भी देश की सड़क या किसी भी राज्य की सड़क उस राज्य के शरीर रूपी जो शरीर होता है उसकी रक्त वाहिनियाँ होती हैं और वो जितना बढ़िया रहेगा, जितना साफ सुथरा रहेगा, उतनी स्पीड मिलेगी, उतनी अर्थव्यवस्था को गति मिलेगी और उतना वो देश समृद्ध होगा या राज्य समृद्ध हो पाएगा। इसीलिए लगातार सड़कों पे काम किया जा रहा है, न केवल प्रदेश में बल्कि देश में। ठीक है दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले प्रश्न को। और आज का हमारा अगला प्रश्न है, मंडला जिले में किस समुदाय को हैबिटेट राइट्स देने का निर्णय प्रदेश सरकार द्वारा लिया गया है? बैगा, सहरिया, भील या बंजारा? इसका जो सही उत्तर है वो है बैगा जनजाति को, है ना। मंडला जिले में बैगा समुदाय को हैबिटेट राइट्स देने का निर्णय लिया गया है। बैगा आपको पता है दोस्तों बहुत पिछड़ी जनजाति है, मतलब इतनी पिछड़ी जनजाति है प्रदेश में कि प्रदेश की तीन सबसे पिछड़ी जनजातियों में से प्रमुख जनजाति का स्तर इसको प्राप्त है। और बाकी की दो कौन सी हैं? तो सहरिया और भारिया। ये तीनों जो जनजातियां हैं इनको अति पिछड़ी जनजाति माना गया है मध्य प्रदेश के भीतर, है ना। इसीलिए इनको रहने के लिए हैबिटेट राइट्स दिया जा रहा है। ठीक है, और इसके लिए 541 परिवारों का चयन किया गया है। क्लियर दोस्तों, आइए बैगा जनजाति के बारे में जानते हैं। बैगा जो जनजाति है, बैगा का अपने आप में अगर आपसे अर्थ पूछे कि बैगा का अर्थ क्या होता है, तो बैगा का अर्थ होता है पुरोहित। ठीक है, बैगा का अर्थ होता है क्या? पुरोहित। अब इनका जो निवास स्थल होता है, निवास स्थल जो है वो मंडला, डिंडोरी, बालाघाट इत्यादि जिलों में है। ठीक है, इनके द्वारा जो कृषि की जाती है उस कृषि को कहते हैं डाडिया कृषि। डाडिया कृषि जो कि चलित कृषि का एक प्रकार है और प्रदेश सरकार ने उसमें रोक लगा दी है। ठीक है, इनकी उपजातियां याद रखिएगा बैगा जनजाति की, तो इनकी जो उपजातियां हैं वो राय मैना, कठ मैना, नरोतिया और भरोतिया है। क्लियर दोस्तों, आइए आगे बढ़ते अपने अगले प्रश्न की तरफ। और आज का हमारा अगला प्रश्न है, आशीर्वाद योजना संबंधित है गरीब परिवारों से, अनाथ बच्चों से, वृद्ध माता पिता से या वृद्ध विधवा महिला से। जिसका जो सही उत्तर है वो है अनाथ बच्चों से।
आशीर्वाद योजना। मध्य प्रदेश के ऐसे बच्चे जिनके माता पिता का निधन हो चुका है और वे अपने रिश्तेदार या संरक्षकों के साथ रह रहे हैं, ऐसे बच्चों के लिए शिवराज सरकार मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना चला रही है। क्लियर है दोस्तों? और इस योजना का जो प्रारंभ हुआ वो हुआ दस अगस्त दो हज़ार बाईस से। माफ़ करिएगा, यहाँ पे देखिए दस अगस्त दो हज़ार बाईस से। और जो प्रावधान किया गया वो क्या किया गया, अनाथ बच्चों व उनके अभिभावकों को पाँच हज़ार रुपये तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। पाँच हज़ार रुपये तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी, ठीक है, आशीर्वाद योजना में। अगला प्रश्न, किस जिले में मोटर ट्रांसपोर्ट स्कूल की स्थापना करने की योजना है? भिंड, मुरैना, दतिया या शिवपुरी? इसका जो सही उत्तर है वो है दतिया। प्रदेश सरकार ने दतिया जिले में मोटर ट्रांसपोर्ट स्कूल की स्थापना करने का निर्णय लिया है, ठीक है। अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष का गठन किया गया दस जनवरी 2022, दस मार्च 2022, दस जून या दस अगस्त 2022। इसका जो सही उत्तर है वह है दस अगस्त 2022। अब देखिए मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष के बारे में दस अगस्त 2022 को महिला वित्त एवं विकास निगम को मजबूत करने, अलग बजट लाइन बनाने और मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष का गठन को मंजूरी दी गई। यह कोष मध्य प्रदेश में 100 करोड़ रुपए की लागत से बनेगा। तो इसकी याद रखिएगा कितने करोड़ रुपए की लागत, 100 करोड़ रुपए, नारी कोष सम्मान, ठीक है, नारी सम्मान कोष, माफ करिएगा। मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष करने देखिएगा, Indore भोपाल में महिला उद्यम को प्रोत्साहित करने के लिए इंडस्ट्रियल पार्क भी स्थापित किया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश युवा नीति 2023 में मुख्यमंत्री युवा कौशल कमाई योजना में ट्रेनिंग के दौरान युवाओं को कितने रुपए प्रति माह दिया जाएगा? दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार या आठ हज़ार। इसका जो सही उत्तर है वो है आठ हज़ार रुपये प्रति माह, ठीक है दोस्तों। इसमें न केवल ट्रेनिंग दी जाएगी बल्कि ट्रेनिंग के दौरान आठ हज़ार रुपये भी प्रदान किए जाएंगे। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।